सूपर बात बच्चों, ऐसा पियस की ओनलाइन कख्षा में मैं आपका स्वाधत करती हूँ मैं रश्मी मुझनदाली आपकी नरसी कख्षा की क्लास टीचर मैं आज आपको पढ़ाऊंगी स्वाध पैर का जो ये वाला हिस्सा होता है इसको हम एडी बोलते हैं क्या बोलते हैं एडी तो चलिए लिखना सीखते हैं कैसे लिखते हैं मेक अ स्मॉल स्टैंडिंग लाइन अब हमें चोटी सी स्टैंडिंग लाइन बनानी है ये हमने बना ली अब हम यहीं से स्लैंटिंग लाइन बनाएंगे अब हम यहां से टर्न करते हुए हलका सा बीच वाली लाइन से टच करते हुए इसको यहां तक ले जाएंगे अंदर की तरफ यहां से टर्न किया फिर बीच वाली लाइन से मैच करते हुए बनाया और उपर स्लेपिंग लाइन यह हमारा बन गया ए ए से एडी फिर से लिखें चोटी सी स्टेंडिंग लाइन देन स्लांटिंग लाइन देन यहां से हलका सा स्ट्रेट देन टर्न करते हुए बीच वाली लाइन तब यहां तक लेके आनाय लाइन को और उपर स्लेपिंग लाइन यह हमारा बन गया ए से एडी फिर से लिखें स्टेंडिंग लाइन देन स्लांटिंग लाइन यहां से टर्न करते हुए बीड़ वाली लाइन से यहां तक लेके आना है और उपर स्लेपिंग लाइन यह हमारा बन गया ए से एडी अब हम पढ़ेंगे आई आई से एनक आई आई से एनक एनक को हम चश्मा भी बोलते हैं तो चलिए लिखना सीखते हैं आई की जैसे ही लिखना हमें पहले हम ऐसे एडी जैसा ही बनाएंगे है जहां से टररन किया मिटवरी लाइन से यह तक टच किया उपर स्लेपिंग लाइन यह हमने A से एड़ी लिखा है इसमें हम उपर यह A की मात्रा लगाएंगे तो यह A से एनक बन जाएगा यहां से नीचे से स्टार्ट करना है हमें यहां से नीचे से स्टार्ट करते वे हम उपर की तरफ ले जाएंगे उपर वाली लाइन से टच किया हलका सा टर्न किया नीचे की तरफ और ऐसे गोल बना दिया यह हमारी बन गई ए की मात्रा ए से एडी की उपर हमने यह मात्रा लगा दी तो यह बना ऐसे एनक फिर से लिखे स्टेंडग लाइन स्लांटिंग convene 2019 से यहा तक नेच ंचिया और यहासे हम मात्रा बनाएंगे एकी की मिटर जाते तुपर से तरफ ले जाते वहें के नीचे लाइन से टच किया उपर वाली लाइन से टच करेंगे है यहां से नीचे की तरफ टर्न करते हुए ऐसे गोल बना देंगे यह बन गए हमारी मात्रा और उपर स्लेपिंग लाइन यह हमने क्या लिखा आई आई से एनट फिर से लिखे यहां से टर्न करना है हलका सा और बीच में से ले जाते हुए यहां मैच करना है और यहां हम मात्रा बनाएंगे टर्न किया और ऐसे गोल बना दिया और उपर स्लेपिंग लाइन यह हमने क्या लिखा आई आई से एनट आई आई से एनट अगली कक्षा में जब तक के लिए टेक केर धन्यवाद